हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में बात करेंगे Binod Bihari Mahato koylanchal university की। Binod Bihari Mahato koylanchal university ने PhD course work की जो एग्जामिनेशन की प्रोग्राम है वो जारी की है। तो आज के इस वीडियो में इसी पर बात करेंगे, देखेंगे full detail में कि कौन से पेपर का किस दिन एग्जाम है और क्या नोट में कुछ कहा गया है, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट होंगे उन पर भी ध्यान देंगे। आइए मोबाइल स्क्रीन पे आते हैं और देखते हैं कि क्या कुछ नोटिस दी गई है। देखिए, जैसा कि आपको मैंने बताया उसी तरह से revise notice for PhD course work. It is hereby informed to all concerned that university is going to conduct the PhD coursework examination as follow. यहाँ पे आपका डिपार्टमेंट दिया गया है science, social science and commerce department. Date दी गई है 7 मार्च है, 8 मार्च है। वहाँ पे paper 1, paper 2, centre academic block 1 ये दिया गया है आपको। स्क्रॉल करके नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे और कुछ भी दिखने को मिल रहा है। ये देखिए, ये 9 मार्च है, 10, ये पेपर आपका 3, पेपर 4 यहाँ पे दिया गया है। आप इसको नोट डाउन कर लोगे। ह्यूमैनिटीज़ की बात अगर करें तो 25/3/2022 पेपर 1 है, 26/3/2022 पेपर 2 है। सेंटर जो है कंसर्न डिपार्टमेंट, यहाँ एकेडमिक ब्लॉक 1, यहाँ पे 28 मार्च और 29 मार्च पेपर 3, पेपर 4। वहीं पर नोट में दिया गया है आपको कि provisional of the conduct of examination act 1981 and directive of the honourable high court Patna dated 22/12/1995 will be strictly implemented for the fair conduct of examination. ये दिया गया है नोट में। सेकेंड है any special marking by the examinees और any the other person for the purpose and unauthorised defence of coding of the answer book is prohibited and even punishable under the regulation. Next है all undesirable material such as mobile, programmable calculator, ये सभी जो है सभी मना है। Examinees are required to bring admit card, ये तो कंपलसरी होता है, विदाउट एडमिट कार्ड आपको ही एंड सी किसी को भी अलाउड नहीं किया जाएगा एग्जाम में अपियर होने के लिए। साथ ही ये भी कहा गया है कि किसी भी केस में री एग्जामिनेशन नहीं ली जाएगी। Thank you so much for watching this video. Subscribe करें हमारे चैनल को मुझसे जुड़े रहने के लिए, ताकि सभी अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। Thank you.